नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका online study guruji चैनल में। <coughs> सॉरी दोस्तों, आज मैं आपको दोस्तों जीव विज्ञान के मोस्ट आईएमपी प्रश्न जो अधिकतर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और जो जीव विज्ञान के सबसे मोस्ट आईएमपी प्रश्न है वो आपको मैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि आप online study guruji चैनल को Subscribe कर दें। मैं यहां पर अभी रेलवे ग्रुप डी की टेस्ट सीरीज भी लाने वाला हूं और आगे जो भी एग्ज़ाम होंगे उन सभी की वीडियो, उन सबसे रिलेटेड मटेरियल आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहते हैं। वसा में घुलनशील विटामिन है vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी का संबंध मानव प्रजाति का अध्ययन करने से होता है। शरीर में विटामिन ए का भंडारण कहाँ पर होता है? तो दोस्तों यकृत में होता है शरीर में। रक्तदाब का मापन किया जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर के से किया जाता है रक्तदाब का मापन। आंसू का स्रवण किस ग्रंथि के कारण होता है? लैक्रिमल ग्रंथि के कारण आंसू का स्रवण होता है। <clears throat> अगला दोस्तों देखते हैं, रतौंधी का कारण है विटामिन ए, ए के कारण भी रतौंधी होती है और रेपुड रेडोपिसिन, रेडोपिसिन की कमी के कारण भी रतौंधी होती है। मोतियाबिंद में ले, नेत्र लेंस हो जाता है अपारदर्शी। <clears throat> मोतियाबिंद का रोग होता है दोस्तों, उसमें जो नेत्र का लेंस है वो अपारदर्शी हो जाता है। हैजा किस जीवाणु से होता है? बी बियोकोलोरी, बी बियोकोलोरी से हैजा होता है। रक्तस्राव रोधी विटामिन है तो विटामिन के है। दूध शर्करा लैक्टोज एंजाइम मुक्तता होते हैं प्रोटीन। विटामिन बी वन की कमी से होता है वेरी वेरी रोग। <clears throat> पीलिया से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो दोस्तों यकृत होता है। वयस्क मानव में कितनी अस्थियां होती हैं? तो 206 होती हैं। आरबीसी लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 1 दिसंबर को मनाया जाता है। जुकाम किसके संक्रमण से होता है? तो वायरल संक्रमण से होता है।
पित्त कहाँ जमा होता है? ये पित्ताशय में जमा होता है। इस एड्स का मुख्य कारण है वायरस। लीची खान, लीची का खाने योग्य भाग होता है एरिल। शैवालों के अध्ययन को कहते हैं फाइकोलॉजी, सॉरी फाइकोलॉजी कहते हैं। हेमो, हेमोपैथी चिकित्सा के जनक थे हैनीमैन। होम्योपैथी चिकित्सा जो थी उसके जनक थे हेमोमैन, हैनीमैन जो जर्मनी के थे। संसार का सबसे तेज दौड़ने वाला प्राणी है चीता। मनुष्य हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? तो दोस्तों चार कोष्ठ होते हैं। <clears throat> यीस्ट का प्रयोग किया जाता है डबल रोटी बनाने में। जीवाश्म की आयु का पता लगाया जाता है कार्बन चौदह चौदह पद्धति से। सबसे बड़ा पक्षी है शुतुरमुर्ग। सर्वदाता, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, सर्वदाता रुधिर वर्ग है ओ और सर्वग्राही रुधिर वर्ग है ए बी। रेगिस्तानों में पाई जाने वाली वनस्पति को कहते हैं जीरोफाइटस, जीरोफाइटस कहते हैं दोस्तों। रेगिस्तान में पाई जाने वाली वनस्पति को जीरोफाइटस, ये भी आईएमपी क्वेश्चन है। ओजोन परत हमें किसके संरक्षण, किससे संरक्षण प्रदान करती है? तो पराबैंगनी किरणों से। अस्वच्छ सार्वजनिक मूत्रालय के नजदीक एक खास तरह की गैस की बदबू आती है, यह गैस कौन सी होती है? तो दोस्तों अमोनिया। मिनीमाटा रोग शरीर के किसको प्रभाव, दोस्तों मिनीमाता रोग शरीर में किसकी अधिकता से होता है? तो दोस्तों पारा की अधिकता से शरीर में मिनीमाता रोग होता है। कुनैन नामक मलेरिया की दवा किस पौधे से प्राप्त की जाती है? सिनाकोन से। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 तथा H2O का क्रमशः होता है अपचयन और ऑक्सीकरण। दोस्तों प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया है उसमें CO2 का अपचयन होता है और H2O का ऑक्सीकरण होता है। वनस्पतियों के सड़ने से कौन सी गैस निकलती है? तो दोस्तों मीथेन गैस निकलती है। प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता क्या हैं? गाय, बकरी, हिरण, खरगोश आदि ये प्रथम श्रेणी में आते हैं। द्वितीय श्रेणी में जो मांसाहारी जानवर होते हैं अधिकतर वो आते हैं, क्योंकि दोस्तों ये प्रथम श्रेणी उपभोक्ता कहलाते हैं। और द्वितीय श्रेणी में शेर या शेर, चीता वगैरह जो सब मांसाहारी इनका शिकार करते हैं वो द्वितीय श्रेणी में आते हैं। शरीर में जल की कमी से होता है निर्जलीकरण। रक्त स्तन, रक्त स्कंदन में कौन सा विटामिन क्रियाशील होता है? तो विटामिन के। श्वास द्वारा बाहर निकाली गई वायु में ऑक्सीजन होती है सत्तर प्रतिशत।
मानव संतान के लिंग निर्धारण कैसे होता है? पिता के गुणसूत्रों के आधार पर। लाइकेन मिश्रित जीव है जो बने होते हैं कवक और शैवाल से। सजीव तथा निर्जीव के बीच की कड़ी है वायरस। संतृप्त वसा के लगातार सेवन से रोग होता है एथेरोस्क्लेरोसिस। एथेरोस्क्लेरोसिस। आरबीसी की संख्या ज्ञात की जा सकती है ही, हीमोसाइटोमीटर से। हीमोसाइटोमीटर से आरबीसी की और आरबीसी का जीवन काल होता है 120 दिन का। रेसरपीन नामक रक्तचाप औषधि किस पौधे से प्राप्त की जाती है? राउल्फिला साइपोटाइन साइपोटाइन से। मनुष्य में जीवाणुओं से होने वाले रोग हैं टीबी, हैजा, टिटनेस और प्लेग। मनुष्य में विषाणु जनित रोग हैं पीलिया, रेबीज, एड्स और चेचक। जीवाणु और विषाणु रोग आप याद रख लीजिए, ये भी बहुत आईएमपी हैं, दोनों पूछे जाते हैं। मनुष्य में फफूंद जनित रोग हैं गंजापन, दाद आदि। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। धन्यवाद।